नमस्कार। 9 मई को बुध वृषभ राशि में प्रवेश कर रहे हैं, जहां शुक्र भी वृषभ राशि स्थान अपने स्वयं के राशि स्थान में ही विराजमान है और 14 मई से लेकर 24 मई तक का एक ऐसा समय अंतराल भी रहेगा जहां सूर्य और बुध का बुधादित्य योग भी बन जाएगा। जब मैं इस कार्यक्रम को आपके सम्मुख रख रहा हूं, ये तारीख 8 मई 2020 है, तो इस समय अंतराल की पोजीशंस में सूर्यदेव उच्चस्थ स्थितियों में चलायमान है, तो वहीं 14 मई की पोजीशंस के साथ में जब अपनी स्थितियों को परिवर्तित करके शुक्र के राशि स्थान में विराजित हो जाएंगे, जहां बुध 24 मई 2020 तक विराजित रहेंगे, तो यहाँ सूर्य और बुध का बुधादित्य योग बनेगा। बुध और शुक्र का लक्ष्मी नारायण योग भी साथ ही साथ में गतिमान रहेगा। ये पोजीशंस है जो कि 9 मई से 24 मई तक रहने वाली है। प्रत्येक राशिवार क्रम में व्यापारिक स्तर के ऊपर वाणिज्यिक जो गणनाएं रहती है उसके स्तर पर, मैनेजमेंट की पोजीशंस पर, कम्युनिकेशन के साथ जुड़ रहे कामकाज के ऊपर किस तरह के परिवर्तन सामने आ सकते हैं, ये सिंबॉलिक अप्रोच के अंदर हम यहाँ आपके सम्मुख ये सारी ही जानकारी लेकर हाजिर हुए हैं। सर्वप्रथम ये जानना आवश्यक है कि व्यक्ति जीवन में किन-किन स्थितियों की वजह से एक विकट स्तर देखता है। जब भी वो प्रलोभन के साथ में आगे बढ़ता है और उसके बाद में जब स्थितियां उसका सहयोग नहीं करती तो वहां से विपरीत पोजीशंस आती है। ये दोनों ही ग्रही व्यवस्थाएं शुक्र और शनिदेव के साथ में जुड़ी हुई है। शुक्र कई बार मटेरियलिस्टिक लग्जरी की ओर व्यक्ति को लेकर जाते हैं, फैसिनेशंस को हावी करके जीवन को दिखाने वाले होते हैं और फिर उन परिस्थितियों के भीतर फंसकर व्यक्ति शनिदेव के प्रभाव के साथ कई बार अपने जीवन को फंसाता चला जाता है। कई लोग आप भी अपने जीवन में आसपास देखते और उनसे सुनते भी होंगे जो कहते हैं कि अब एक बार इस स्थिति से मैं मुक्त हो जाऊं तो फिर बिल्कुल सरलता के साथ में जीवन जीऊंगा। ये जो भी उलझने हैं, ईश्वर एक बार इससे मुझे निकाल दे, उसके बाद मैं कभी भी इनके भीतर नहीं उलझूंगा। वजह क्या है? समय प्रलोभन लेकर आया, कोई व्यक्ति विशेष आपके पास में आया और उसने कहा कि यहाँ इस क्षेत्र के अंदर कार्य कर लेते हैं। आपने उस टाइम की कैलकुलेशन को अपने साथ में नहीं बिठाया और उस डिसीजन की ओर चलना शुरू कर दिया, तो वहीं से एक नेगेटिविटी की पोजीशन आती है। ऐसे समय के अंदर बुध का रोल बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है जब कोई भी प्रलोभन सामने है। एक तो अपॉर्चुनिटी सामने है और एक प्रलोभन सामने है, दोनों के भीतर बहुत बड़ा अंतर है। और ये अंतर हम पहचानेंगे कैसे, सेग्रीगेट कैसे करेंगे? आंतरिक शक्ति जब व्यक्ति की मजबूत हो, विजुअलाइज करने की अप्रोच बृहस्पति देते हैं, किंतु आंतरिक शक्ति और अनुभव के साथ में जो चेतना मिलती है वो बुध के द्वारा मिलती है। तो जब बुध अपना राशि परिवर्तन करते हैं और क्रमबद्ध तरीके से चलने वाले होते हैं तो इस स्थिति को जानकर आगे बढ़ना बहुत ज़्यादा आवश्यक हो जाता है। यहाँ अगर मैं चर्चा की शुरुआत मेष राशि के साथ में करता हूँ तो आप देखिए कि जो भी फाइनेंशियल पोजीशंस के अंदर कामकाज अटके हुए थे वहां एक तीव्रता आपके सामने आ सकती है। वाणी में कन्विंसिंग पावर बहुत अच्छे तरीके से यहां स्थापित रहेगी आपके लिए। कुटुंबी जनों के साथ में वैर विरोध निकल कर आ सकता है। तो वहीं शुक्र के द्वारा जो लक्षाधिपति योग बना हुआ है वो आपके लिए बिजनेस पोजीशंस में फायदा पहुंचाने वाला हो सकता है, ये आप ध्यान रखिएगा। तो जो भी हिडन प्रॉब्लम्स बारंबार आपको परेशान कर रही थी, जो एक चेहरे के रूप में सामने नहीं आ पा रही थी, उसका सॉल्यूशन भी जो ये 9 मई से 24 मई तक का समय अंतराल है सामने लेकर आ सकता है। विचारशील होकर चलते चले जाइएगा। अब चर्चा करता हूं मैं यहां वृषभ राशि की। तो आप देखिए कि जो एक तरह से शुक्र का राशि स्थान है, जहां शुक्र स्वयं स्वग्रही विराजमान, बुध यहां आकर जब लक्ष्मी नारायण योग बना लेंगे और जब सूर्यदेव भी 14 मई के बाद में इसी राशि क्रम के भीतर यहां मौजूद रहेंगे, तो सर्वप्रथम व्यक्ति को फाइनेंशियल लेवल के ऊपर या बिजनेस लेवल के ऊपर कोई महत्वपूर्ण निर्णय लेकर चलना है। उस हिसाब से इस समय को आप खुद के लिए बेहतर मानकर चलिएगा। गृहस्थ जीवन का सहयोग रहेगा, तो वहीं व्यक्ति के जो कामकाजी हुनर की स्थितियां होती है वो कई बार एक चमक और दमक के साथ में सामने आती है। ये समय उस और भी आपके लिए इशारा कर रहा है। कम्युनिकेशन, टेक्नोलॉजी या फिर कोई भी ऐसा कार्य जहां त्वरित गति के निर्णय लेने होते हैं, ये समय आप खुद के लिए अनुकूल मानकर चलें। शिक्षा संबंधी स्तर पर उच्च शिक्षा में आप किसी भी फाइनेंशियल लेवल की एजुकेशन ले रहे हैं, कॉमर्स संबंधी किसी भी विषय के साथ में जुड़े हुए हैं, आपको जॉब की पोजीशन के ऑफर साथ में आ सकते हैं। तो इस समय को आप खुद के लिए एक अपॉर्चुनिटी के रूप में समझकर चलने का प्रयास कीजिएगा, बेटर अप्रोच बनी रहेगी। वहीं मिथुन राशि, सर्वप्रथम यहां इस बात पर आप गौर करें कि जो आर्थिक पक्ष के साथ में कोई भी लोन आदि हमको लेने होते हैं व्यापारिक जीवन के आधार पर, उस हिसाब से हम यहां पर बढ़ने का कार्य कर सकते हैं। पहली वस्तु स्थिति ये, तो वहीं दूसरे लेवल के ऊपर आप ये भी गौर करके चलिएगा कि हम अगर किसी भी शत्रुवत स्थिति से लंबे समय से परेशान चल रहे थे, कॉर्पोरेट कल्चर के साथ में जुड़ाव है या व्यापारिक जीवन के अंदर कोई भी ऐसी पोजीशन बारंबार परेशान कर रही थी, तो बुध प्रधान राशि के जातकों के लिए यह समय अंतराल सॉल्यूशन लेकर आ सकता है। आपको थोड़ा सा वर्किंग अप्रोच को चेंज करना रहेगा। अगर आप किसी भी विदेश संबंधी कार्य के साथ में जुड़ाव रख रहे हैं और रुपए पैसे की पोजीशंस को क्लियर नहीं कर पा रहे थे, हम कहीं ना कहीं आर्थिक उन्नति को इतना अच्छे से महसूस नहीं कर पा रहे थे, ये टाइम फ्रेम आपके लिए एक बेटर अप्रोच लेकर आ सकता है। इस बारे में आप गौर कीजिएगा। तो ये भी विचारशील होकर चलना चाहिए कि वाणी का बहुत अधिक खर्च सामने निकलकर नहीं आए और डिस्टर्बेंसेस क्रिएट नहीं हो। वहीं कर्क राशि, कोई भी शेयर मार्केट संबंधी महत्वपूर्ण निर्णय जीवन के भीतर जगह देकर चलना है आपको, उस हिसाब से इस टाइम फ्रेम को आप खुद के लिए बहुत ज्यादा बेहतर मानकर चलें। पहले स्तर के ऊपर तो स्पष्ट दृष्टिगोचर ये स्थिति, वहीं दूसरे स्तर का जो सबसे प्रमुख आधार आपके लिए यहां बना हुआ है वो ये है कि जो बिजनेस के अंदर कमिटमेंट करना होता है और उसके अंदर एक टाइम बाउंडेड कैलकुलेशन को लेकर चलना होता है, ये टाइम आपको वहां सपोर्ट करने वाला रहेगा। आर्थिक गतिविधियों के अंदर बारंबार हमको परेशानियां झेलनी पड़ रही थी और एक सॉल्यूशन की तरफ हम नहीं जा पा रहे थे। ये टाइम फ्रेम जो लगभग लगभग 15 दिन का एक पखवाड़े का रहेगा, काफी हद तक स्थितियों को सुधार की ओर लेकर जा सकता है। कमीशनिंग संबंधी कामकाज के साथ में आपका जुड़ाव है, जहां ब्रोकरेज की पोजीशन बहुत अच्छे से रहती है, वहां कोई भी नया इनिशिएटिव आप लेना चाहते हैं, कोई भी आप नई शुरुआत करना चाहते हैं, उस फ्रेम पे भी इस समय को आप खुद के लिए बहुत अच्छा मानकर चलें। गृहस्थ जीवन के साथ में हल्की फुल्की तलखियां परेशान कर सकती हैं। तो वहीं सिंह राशि, यहाँ मैनेजमेंट संबंधी कामकाज के भीतर कोई भी मेजर लेवल का डिसीजन लेना है तो आप फोर्टीन्थ ऑफ मई से ट्वेंटी फोर्थ ऑफ मई 2020 को बहुत ज़्यादा बेहतर खुद के लिए मानकर चलिएगा। जब व्यक्ति अपने नाम के साथ में ख्याति को प्राप्त करता है और उससे एक आर्थिक पक्ष के अंदर भी सुदृढ़ स्थितियों को देखता है, सूर्य प्रधान राशि के जातकों के लिए यह समय अंतराल उसी स्तर का एक इशारा भी कर रहा है जिससे हम इनकार नहीं कर सकते। ये भी आप ध्यान रखिएगा कि पिता के साथ किसी भी कामकाज में चल रहे हैं वहां सामंजस्य को लेकर चलें और विशेष तौर पर 9 से 14 मई तक किसी भी महत्वपूर्ण डिसीजन को टालने का प्रयास करें। अगर पिता के साथ में कोई भी कार्य ऐसी पोजीशंस में चल रहा है तो बैंकिंग इंडस्ट्री के साथ में जहां बृहस्पति और बुध दोनों का ही प्रभाव महत्वपूर्ण रहता है, अगर आप उस लेवल के ऊपर कोई भी बड़ा निर्णय लेना चाहते हैं, आप बैंक के कर्मचारी हैं और प्राइवेट बैंक के साथ में जुड़े हुए हैं, कोई नया ऑफर आ रहा है तो आप सोच समझकर निर्णय लीजिएगा। किसी भी लोन आदि की तरफ आपको जाना है और वो बैंक से संबंधित स्तर ही है तो वहां पर भी आपको प्रयास करने में बहुत ज़्यादा सावधानी बरतने की आवश्यकता रहेगी, जिससे कि एक क्लियर अप्रोच आपके सामने आ पाए। इस बात पर भी आप गौर करके चलते चले जाएं तो ज़्यादा बेहतरी है। इच्छा शक्ति की कमी नहीं रहेगी। तो वहीं अगर आप लेखन संबंधी किसी भी कार्य के साथ में जुड़ाव रखते हैं, कंटेंट राइटिंग हो गया या कोई और ऐसा फील्ड हो गया, एक बेटर अप्रोच मिल सकती है। कन्या राशि, सर्वप्रथम यहां आप देखिए कि बुध की जो स्थितियां हैं वो एक तरह से राजकुमार की स्थितियों के साथ में चलने वाली होती है। बुध में फ्लेक्सिबिलिटी है। अब प्रश्न ये उठता है कि जब भी हम बुध की चर्चा करते हैं तो यहाँ फ्लेक्सिबिलिटी की चर्चा क्यों करते हैं? वजह यह है कि इस ग्रह में पुरुष और स्त्री प्रधान दोनों ही गुणधर्म मौजूद रहते हैं। पारे की प्रकृति का ग्रह जो किसी भी स्तर के ऊपर खुद को ढालने में सक्षम होता है। तो इस आधार के ऊपर ये कहा जा सकता है कि जो एक फ्लेक्सिबल अप्रोच रहती है वो आपके जीवन में बहुत अच्छे से बनी रहेगी। तो योगाभ्यास के द्वारा अगर आप आगे बढ़ना चाहते हैं, स्वयं के एक तरह से शारीरिक और मानसिक विकास को और ज़्यादा सुदृढ़ करके आप चल रहे हैं, उस अंतराल के साथ में इस समय को आप खुद के लिए बहुत ज़्यादा बेहतर मानकर चलिएगा। यानी कि कोई भी ऐसा इनिशिएटिव लेना है, ये समय बहुत बेहतर। वहीं कहीं पर भी विद्रोह की आवश्यकता थी तो ढैया का अंतराल समाप्त हो चुका। बुध की पोजीशन अभी एक बेटर अप्रोच के साथ में इन दोनों के लिए आपके सामने आई है। किसी भी गलत स्थिति का विद्रोह करना है, उस विद्रोह के साथ में लेकर चलने का प्रयास आप कीजिएगा, ये एक स्थिति। तो वहीं मैनेजमेंट संबंधी पोजीशंस के साथ में अब आपका सीधा जुड़ाव यहाँ स्थापित हो रहा है और कुछ निर्णय आपको अपने बूते लेने हैं। अपने अनुभव का फायदा उठाइएगा। जो एक तरह से आध्यात्म, भाग्य और अनुभव की प्रवृत्तियां साथ में चलने वाली होती है, वो जुड़ाव रखने वाली रहेंगी। औचक रूप से परेशानियां 14 मई से लेकर जो ये 24 मई तक का समय है सामने आ सकती है, किंतु उनका सॉल्यूशन भी साथ ही साथ मौजूद रहेगा। तुला राशि, जब भी बुध की पोजीशन एट्थ हाउस के साथ में जुड़ाव रख रही हो तो ये ध्यान रखना चाहिए कि व्यापार में कोई भी नया इनिशिएटिव लेने से बचें। मानसिक चेतनाएं उस लेवल के ऊपर सपोर्ट करने वाली नहीं होती। ग्रह की प्रकृति क्या है, हमारे लिए कौन सा सामंजस्य सामने आ सकता है, जब ये विचार मन मस्तिष्क में बहुत अच्छे से क्लैरिटी के साथ बिठा लिया जाता है तो व्यक्ति और अच्छे से अपनी पोजीशंस को क्लियर कर पाता है। तो उसी हिसाब से आपको मैं ये नम्र निवेदन कर रहा हूं कि ऐसे निर्णय के अंदर बहुत ज़्यादा सावधानी बरतिएगा। वाणी संबंधित कामकाज के अंदर भी आप कहना क्या चाहते हैं और कह क्या रहे हैं, इसमें कहीं पर भी डिफरेंस नहीं आए, अर्थ के अनर्थ निकल कर नहीं आए, ये ध्यान रखें। ओवर कॉन्फिडेंस की पोजीशन कई बार व्यक्ति को एक अलग स्तर की ओर लेकर चली जाती है, उससे भी स्वयं को आप थोड़ा सा बचाकर रखिएगा, सजग रहें और कोई भी कमीशनिंग संबंधी कामकाज के अंदर औचक रूप से कोई व्यक्ति विशेष आपके सामने कोई पोजीशन लेकर आ रहा है, वहां पर भी खुद को स्थिरता के साथ में लेकर चलने का प्रयास ही बेहतर रहेगा। वृश्चिक राशि, व्यापारिक जीवन के आधार पर तो यह समय आपके लिए सुदृढ़ बना हुआ है। वजह यह है कि बुध की पोजीशन व्यापार भाव के साथ में किसी भी स्तर के ऊपर जुड़ी हुई हो, एक अच्छा लेवल देने वाली होती है और वहीं विश्वास और आत्मविश्वास में वृद्धि होती है। व्यक्ति अपने अनुभव, अनुभूति, आंतरिक शक्ति और जो आसपास की विसिनिटी की पोजीशंस है, सिचुएशनल अवेयरनेस, सिचुएशनल लीडरशिप के आधार पर और जो अपना अनुभव है उसको अमलगमेट करके बेहतर निर्णय की ओर जाने वाला होता है। अब यहां इस स्तर के ऊपर आपको कोई भी ऐसा निर्णय लेना है जो जीवन की प्रवृत्तियों को पूर्ण रूप से परिवर्तित करके रखने वाला हो, उस आधार पर भी आप गंतव्यशील हो सकते हैं, ये आप ध्यान रखिएगा।
जब भी व्यक्ति के लिए समय स्पष्ट स्तर के ऊपर कोई भी इशारा करने वाला हो और वो अपनी पूरी ताकत के साथ में उस कामकाज की ओर लग जाए तो वहां एक अलग पोजीशन को प्राप्त करने वाला होता है। तो मंगल प्रधान राशि के जातकों के लिए यहां ऊर्जा बेहतर तरीके से बनी रहेगी, यहां आपके लिए एक पॉजिटिव अप्रोच निरंतर तौर के ऊपर बनी रहेगी, जिसका बेनिफिट उठाएं और आपको बढ़ना चाहिए, ये जरूर आप याद रखें। तो वहीं अगर मैं चर्चा करता हूं धनु राशि की, कोई भी ऋण आदि लेने की तरफ अगर आपको जाना है तो 9 मई से 14 मई का समय बेहतर कहा जा सकता है। विदेश संबंधी कामकाज के अंदर बारंबार परेशानियां सामने आ रही थी, कोई भी सॉल्यूशन नहीं मिल पा रहा था, ये टाइम फ्रेम आपके लिए वहां सॉल्यूशन की पोजीशन भी लेकर आ रहा है। एक बात तो ये रही, साथ ही साथ में जो अनिद्रा जनित रोग कई बार परेशान करते हैं, 14 मई से 24 मई तक वो थोड़ी सी परेशानियों में आपको रख सकते हैं। रिलेशंस के अंदर जो कई बार व्यक्ति धोखे खाता है या परेशानियों के साथ में चलता है, वो डिस्टर्बेंसेस भी आप पर हावी नहीं हो, ये आप ध्यान रखकर चलिएगा। व्यापारिक स्तर के ऊपर जो भी थकान लंबे समय से आप महसूस कर रहे थे या फिर ये लग रहा था कि हम शिथिल हो चुके हैं, हम एक नया स्टेप आगे नहीं ले पा रहे हैं, भले ही आप किसी भी उम्र के वय के अंदर हैं, या फिर से अपनी ताकत के साथ में चलने की शुरुआत कीजिए, टाइम सपोर्टिव रहेगा। वहीं मकर राशि, क्षमताओं के भीतर वृद्धि है और साथ ही साथ में शेयर मार्केट में लंबे समय का कोई भी आप निवेश करके चलना चाहते हैं, इन्वेस्टमेंट की किसी भी गतिविधि के बारे में आप अगर विचारशील हैं, यहाँ निर्णय आप ले सकते हैं। मैनेजमेंट की एजुकेशन को कंप्लीट की और उसके बाद में आप जॉब या फिर आगे और हायर स्टडीज, इन दोनों के अंदर एक कॉन्फ्लिक्ट के साथ में चल रहे थे, कॉन्ट्राडिक्शन भीतर ही भीतर मौजूद था, उसका समाधान भी यहां सामने आपके लिए रहेगा। ये एक बात। तो वहीं पर संतान पक्ष को अगर व्यापार के साथ में जोड़ना है, आपने एक एग्जिस्टिंग बिजनेस को एस्टेब्लिश करके रखा हुआ है, संतान को वहां आप संलग्न करना चाहते हैं, इस समय थोड़ा सा रुक कर चलिएगा। तो वहीं जिन भी महिलाओं ने कंसीव कर रखा है, फोर्टीन्थ ऑफ मई से ट्वेंटी फोर्थ ऑफ मई अपना ज्यादा ख्याल रखने की रिक्वायरमेंट आपको रहेगी। ये एक बात। तो वहीं खर्चों के ऊपर बहुत ज़्यादा नियंत्रण रखने का प्रयास करना खुद को कहीं ना कहीं डिस्टर्ब करने के बराबर रहेगा, वहां थोड़ा सा आप ज़्यादा ध्यान दीजिएगा। कुंभ राशि, बुध की स्थितियां जब भी नेस्ट कारक स्तर के ऊपर जुड़ी हुई हो तो इन 15 दिनों में आप कोई भी महत्वपूर्ण निर्णय को टाल कर रखें। 14 से 24 मई तक जो भी महानुभाव हृदय संबंधी रोगों से परेशान रहे हैं उनको ज्यादा सजगता रखने की आवश्यकता रहेगी। सूर्य और बुध की इस पोजीशन की वजह से हम आपको सुझाव दे रहे हैं। तो वहीं पर शुक्र जब भी चतुर्थ के साथ जुड़ाव रख रहे हों, व्यक्ति को मटेरियलिस्टिक लग्जरी की ओर बहुत ज्यादा इंक्लाइन करते हैं, जिसकी मैंने चर्चा की थी कि प्रलोभन, ये समय प्रलोभन से बचने का है। मटेरियलिस्टिक लग्जरी को आप साइडलाइन रखें, बेसिक रिक्वायरमेंट्स के साथ में जितना अच्छे से हम चलते हैं उतनी ही बेटर अप्रोच आपके लिए रहेगी। तो साथ ही साथ में ये भी आप ध्यान रखिएगा कि माता और पिता के साथ संबंधों में कोई भी दुराव नहीं आए। मीन राशि, यहाँ अगर बहुत लंबे समय से जॉब की पोजीशंस को लेकर आप परेशान थे, चेंजेस कर लिया था, उसके बाद जॉब छूट गई, फिर से जुड़ाव नहीं हो पा रहा था, जब सूर्य की पोजीशन भी पराक्रम के साथ में जुड़ चुकी होगी, 14 मई से लेकर 24 मई तक का जो ये समय अंतराल रहेगा, आप खुद के लिए कुछ नए अवसर की स्थितियों को सामने पा सकते हैं। भले ही समय की गणनाएं कुछ अलग स्तर के ऊपर हो, किंतु आपके हुनर को यहाँ जगह फिर से मिल सकती है। ये एक बात, भाग्य का सहयोग रहेगा। 9 मई से लेकर 14 मई तक आप कमीशनिंग संबंधी किसी भी कार्य को और ज़्यादा तीव्रता के साथ में आगे बढ़ाना चाहते हैं, उस स्तर पर भी इस फ्रेम को आप सपोर्टिव मान सकते हैं। मैनेजमेंट संबंधी किसी भी कामकाज में खुद के ऊपर चलकर कोई भी बहुत बड़ा निर्णय लेने से आपको बचना चाहिए। राय शुमारी के साथ में ही चलते हैं तो ज़्यादा बेटर अप्रोच रहेगी। तो ये था बुध का राशि परिवर्तन और इस ग्रह का जो प्रभाव है वो 9 मई से 24 मई तक किस तरह की गणनाओं को सामने लेकर आ रहा है, ये पूरा ही वर्णन। हम ऐसी ही चर्चाओं के साथ में हाजिर होंगे, उपस्थित होते रहेंगे। धन्यवाद और हृदय से आभार।